This video has been made in collaboration with Mumbai First for the Global Coastal Cities Summit 2023. Global warming की वजह से दुनिया भर में सी लेवल्स बढ़ रहे हैं, ये बात सभी जानते हैं। इसके पीछे जो भी रीजंस है वो भी लोग अब समझ चुके हैं, चाहे वो ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन हो या ट्रीज का घटना या कई दूसरे फैक्टर्स। और इन चीज़ों की वजह से होता क्या है वो भी लोग समझना शुरू कर चुके हैं कि सिर्फ सी लेवल राइज नहीं, लेकिन extreme weather events, coastal erosion और लैंड का सब्सिडेंस होना, ये इफेक्ट्स ह्यूमंस, वाइल्ड लाइफ और सारे के सारे नेचर को अफेक्ट कर रहे हैं। ये बात लोग अब क्लियरली समझ चुके हैं। लेकिन इसके बावजूद हमें एक बहुत बड़ा ग्लोबल एफर्ट नज़र नहीं आता इसको कॉम्बैट करने के लिए। इसी के अंदर हमारे देश के कुछ इंपॉर्टेंट शहर आता है, जिनमें से one of the most significantly affected शहर जो होगा इस सी लेवल राइज की वजह से, वो होने वाला है Mumbai. Mumbai का ज़्यादातर हिस्सा रिक्लेम करके बनाया गया था, यानी समुद्र में से ज़मीन जो है वो आर्टिफिशियली फिलअप की गई थी, जिसके बाद में आज का Mumbai का ज़्यादातर लैंडमास बना है। जिसकी वजह से दिक्कत ये है कि Mumbai के कई हिस्से समुद्र लेवल से ज़्यादा ऊंचाई पर है नहीं, या फिर इनफैक्ट लो लाइंग इतने हैं कि समुद्र लेवल से नीचे हो, जिसके कारण सी लेवल राइज Mumbai को ज़्यादा इफेक्ट करेगा कंपेयर टू बाकी शहर। Intergovernmental panel on climate change IPCC के सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट के हिसाब से जो 2021 में रिलीज हुई थी, Mumbai के ना सिर्फ बड़े-बड़े पार्ट्स पानी के नीचे होंगे राइजिंग सी लेवल की वजह से, लेकिन जो हिंटरलैंड है, नेबरिंग सिटीज़ है, Mumbai के कोस्टल रीजन्स के पास में बसे हुई दूसरी टाउन्स है, वो भी सीवियरली इफेक्टेड होंगे। और आईपीसीसी की रिपोर्ट ने कई जो इंफ्रा प्रोजेक्ट्स Mumbai के अंदर चल रहे हैं उनको भी पॉइंट आउट किया था इस इशू के अंतर्गत। लेकिन ये भी कहा गया था कि इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव्स को ले आने की ज़रूरत है जो फ्यूचर में Mumbai के फ्लड रिस्क को कम करे, राइजिंग सी लेवल से Mumbai को वो प्रोटेक्ट कर पाए। लेकिन यही जो इंफ्रा है वो आगे जाकर intertidal flora and fauna, fisher folks, इनको भी इफेक्ट करेगा। तो ये एक मिक्स बैग है और दोनों चीज़ों का बैलेंस रखना यहाँ पर मुश्किल जा रहा है। लोग कहते हैं कि Mumbai जो है फ्यूचर में डूब जाएगा, जिसके कारण यहाँ की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे इफेक्ट होगी। लेकिन यहाँ पर चीज़ें समझना ज़रूरी ये है कि जो चीज़ें अभी मीडिया रिपोर्ट्स में बताई जाती है उनमें से कुछ सच है और कुछ ओवर एग्जैजरेशन और कुछ केसेस में चीज़ों को इग्नोर किया जाता है। अब इसका मतलब क्या, सी लेवल राइज अचानक से नहीं होता। ऐसा नहीं होने वाला कि एक दिन एक सुनामी आएगी और उसके बाद में पूरा शहर पानी में होगा, जहाँ पर एक दिन लोग खुशी-खुशी कोस्टल लाइन पर रह रहे हैं और दूसरे दिन पानी के नीचे होगी। ये फिनोमिनन ओवर 50 इयर्स तक धीरे धीरे होगा, जिसके कारण इनफ टाइम, रिसोर्सेज को कलेक्ट करने के लिए समय, ये चीज़ें अवेलेबल होगी जो कि लोगों को अडेप्ट करने के लिए मदद करेगी। जैसे जैसे धीरे धीरे सी लेवल राइज होता है, वैसे वैसे जो अर्बन रेसिडेंशियल इंफ्रा है समुद्र के पास में, वो ऑटोमेटिकली पीछे शिफ्ट होना शुरू होगा। जो हाई लाइंग एरियाज है वहाँ पर ऑटोमेटिकली डिमांड्स बढ़ने को शुरू होगी।
लॉस ऑफ प्रॉपर्टी जो है वो लॉन्ग टर्म में होगा, लेकिन प्रॉपर्टी की वैल्यू जो है वो लूज बहुत पहले से होना शुरू होगी, जैसे कि इनफैक्ट कुछ कोस्टल एरियाज में ऑलरेडी देखने के लिए मिल भी रहा है। तो अगर किसी शहर की लिवेबिलिटी, लाइफस्टाइल इन चीज़ों की बात करें तो Sea Level Rise की वजह से ये एक बहुत बड़ा इंपैक्ट क्रिएट नहीं करेगी इमीडिएट बेसिस पे, लेकिन लॉन्ग टर्म बेसिस पे टाइम ये ज़रूर देगी हमें एक्शंस लेने के लिए। और इसके लिए कोई ऐसे अपोकलिप्स लेवल हमें चीज़ देखने नहीं मिलेगी, लेकिन अगर एक्शन ना ले तो चीज़ें हमें धीरे धीरे आंखों के सामने डिटोरिएट होते हुए नजर आएगी। और यही जो एक्शंस लिए जाने चाहिए, जो Sustainable Development होना चाहिए और चीज़ें सही होनी चाहिए ना सिर्फ Mumbai के अंदर लेकिन दुनिया भर की कोस्टल सिटीज़ में, इसी को लाइमलाइट में लाने के लिए होस्ट किया जा रहा है ग्लोबल कोस्टल समिट 2023, जहां पर गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र और यूरोपियन यूनियन के साथ में मिलकर एक यूनिक अपॉर्चुनिटी सामने ला गई है चीज़ों को एड्रेस करने के लिए और डिस्कस करने के लिए, चाहे वो Sea Level Rise की वजह से होने वाले क्लाइमेट डिजास्टर्स हो, flooding को कॉम्बैट करना हो या सस्टेनेबल फ्यूचर जो कोस्टल सिटीज़ को डेवलप करने के लिए ज़रूरी होना चाहिए उसके लिए हो। और इसकी वजह से जो फाइनेंसिंग और अवेयरनेस रेज करने के लिए ज़रूरी होगा गवर्नमेंट के सामने और प्राइवेट एजेंसीज के सामने, वो भी किया जा सकेगा। और अगर इन कंक्लूजन कहे तो हमारे देश के शहर स्पेशली Mumbai इफेक्ट तो ClimateChange से ज़रूर होंगे, लेकिन टाइम हमारे पास में है उन चीज़ों को ख़त्म करने के लिए नहीं, क्योंकि हम ClimateChange को तो नहीं रोक सकते, लेकिन उसके हिसाब से हमारे शहरों को अडेप्ट करने के लिए। दुनिया के अंदर कुछ शहर है और देश है नेदरलैंड्स के जैसे, जिन्होंने ये चीज़ कर दिखाई है समुद्र को कंट्रोल करके, और ये चीज़ हमें धीरे धीरे करने की ज़रूरत है। और इसके लिए जो इंफ्रा और डेवलपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी वो अभी से गवर्नमेंटल लेवल पे इनैक्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी और इसी के लिए एफर्ट शुरू किए गए हैं। अगर आप भी Mumbai First के ग्लोबल कोस्टल सिटीज समिट 2023 के बारे में और जानना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स के जरिए आप इनके बारे में और पढ़ सकते हो। और मिलेंगे अगले वीडियो में।